गुरुवार के दिन sai baba के भक्त बाबा के मंदिर में विशेष कृपा की आस लेकर जाते हैं। गुरुवार के दिन अगर साईं भक्त बाबा के दरबार में जाकर पूरी श्रद्धा और लगन के साथ इस विशेष मंत्र का जाप करते हैं तो कहा जाता है कि बाबा प्रसन्न होकर अपने भक्तों को साक्षात दर्शन देते हैं और उनकी झोली खुशियों से भर देते हैं। इस दिन बाबा का ध्यान करने से मन चाहे कामों में आ रही बाधाएं शीघ्र दूर हो जाती हैं, भक्तों का भाग्य संवर जाता है। गुरुवार के दिन साईं भक्त बाबा के दरबार शिरडी सहित देश के अन्य साईं मंदिरों में जाकर अपने कष्टों से मुक्ति की प्रार्थना करते हैं। अगर आप इस साईं गायत्री मंत्र से बाबा की प्रार्थना करते हैं तो बाबा शीघ्र प्रसन्न होकर आपकी सभी मनोकामनाएं पूरी करते हैं। बाबा के इस मंत्र का जाप करते समय मंदिर या घर के पूजा स्थल पर ही बैठकर 551 बार जाप करना है। जप करते समय घी का दीपक जलता रहना चाहिए। ओम शिरडीवासाय विद्महे सच्चिदानंदाय धीमहि तन्नो साई प्रचोदयात्। ओम शिरडीवासाय विद्महे सच्चिदानंदाय धीमहि तन्नो साई प्रचोदयात्। ओम शिरडीवासाय विद्महे सच्चिदानंदाय धीमहि तन्नो साई प्रचोदयात्। इस साईं गायत्री मंत्र के अलावा इस प्रार्थना का भी पाठ करने से शीघ्र ही मनोकामनाओं की पूर्ति होती है। पल पल जो रक्षा करें सदा रहें जो साथ, सो हमरी रक्षा करें समर्थ साईं नाथ। जो निज तन में दिखलाएं राम कृष्ण हनुमान, सो हमरी रक्षा करें sai nath भगवान। जिनकी धूनी जले निरंतर वरदे जिनके हाथ, सो हमरी रक्षा करें सदगुरु साईं नाथ। जिनकी जीवन लीला से मिलते निर्मल ज्ञान, सो हमरी रक्षा करें साईं कृपा निधान। जो हैं श्यामा के सखा म्हालसापति के नाथ, सो हमरी रक्षा करें सदगुरु साई नाथ। रोग शोक जो दूर करें दे संकट को टाल, सो हमरी रक्षा करें दीनानाथ दयाल। जो बांटे ऊदी सदा रखे सिर पे हाथ, सो हमरी रक्षा करें रहें सर्वदा साथ। जिनके चरणों में बसे सारे तीर्थ महान, सो हमरी रक्षा करें साईं करुणावान। ऐसी मान्यता है कि इस मंत्र का जप एवं प्रार्थना का पाठ करने से श्री साईनाथ अपने श्रद्धालु भक्तों की सारी मनोकामनाएं पूरी कर देते हैं। ओम sai ram.
SAI BHAKTEE channel को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और शेयर करें।